तो नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं KVS के कटअप के बारे में बात करने वाला हूं। एक्चुअली मैंने पिछली वीडियो में आपको KVS का कटअप बताया हुआ था कि KVS में कितना कुछ कटअप 2018 में गया था, लेकिन इस वीडियो को बनाने का एक बहुत बड़ा मकसद है, क्योंकि दोस्तों मैंने आपको जो कटअप दिखाया था ये था जो कि इक्कीस छः दो हज़ार अठारह को आई हुई थी। और ये दोस्तों यहाँ पर आप लोग गौर कीजिएगा, यहाँ पर लिखा हुआ है candidates to the post PGT, post of PGT, TGT and PRT to be filled through direct requirement north eastern zone. याद रखिएगा नॉर्थ ईस्टर्न जोन ऑफ केंद्रीय विद्यालय संगठन, ये नॉर्थ ईस्टर्न जोन का आपको कटअप बताया था दोस्तों, जो कि बहुत मतलब कि कम गया था, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हो एडवर्टाइज नंबर आप बारह, यहाँ पर देख सकते हो एडवर्टाइज नंबर बारह भी है। तो ये कटअप मैंने आपको बताया हुआ था। अब मैं आपको अलग कटअप दिखाने जा रहा हूँ, जो कि देखिए चौबीस एक दो हज़ार उन्नीस को आई हुई थी। और ये जो कटअप था दोस्तों, इस पर नहीं लिखा हुआ है नॉर्थ ईस्टर्न जोन, ये अलग ही कुछ इसका जो एग्ज़ाम हुआ था बाईस बारह दो हज़ार अठारह और तेईस बारह दो हज़ार अठारह को हुआ था रिटन एग्जामिनेशन। और जिनको जिनको इंटरव्यू में बुलाया गया था उनका क्या कटअप था, पिछला वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कितना कटअप गया था, थोड़ा लो गया था। अब देखिए इस पे जो एग्जाम हुआ था बाईस बारह दो हज़ार अठारह और तेईस बारह दो हज़ार अठारह को टीजीटी और पीजीटी के लिए, उसमें prt भी था पिछला वाला में, लेकिन इसमें prt नहीं था। तो इस देखिए एडवर्टाइज नंबर चौदह है, इसमें जो बहाली हुई थी इसमें क्या कुछ कटअप गया था। देखिए हिंदी का पीजीटी में एक सौ पाँच गया था, जनरल OBC एक सौ चार, एससी का एक सौ एक, एसटी का छियानवे, ओ एच का गया था नाइन्टी नाइन। देखिए पीजीटी इंग्लिश का एक सौ मार्क्स गया था, OBC का नाइन्टी फाइव, एससी का इक्यानवे, एसटी का पंचानवे और ओ एच का एटी नाइन, बी एच का नाइन्टी टू, ठीक है। आगे देखिए थर्ड नंबर पे फिजिक्स का चौहत्तर गया था, मतलब कमी कटअप था फिजिक्स का। OBC का फिजिक्स, फिजिक्स का कटअप जनरल के लिए चौहत्तर था, OBC के लिए तिहत्तर, एससी के लिए छियासठ, एस, एसटी के लिए फिफ्टी सेवन था। पीजीटी केमिस्ट्री के लिए देखिए संतानवे, OBC के लिए पंचानवे, एससी के लिए चौरासी, एसटी के लिए इकहत्तर था। आगे देखिए पीजीटी मैथ्स के लिए एटी नाइन था जनरल के लिए, OBC के लिए एटी एट, एससी के लिए सेवेंटी नाइन, एसटी के लिए चौहत्तर और ओएच के लिए सेवेंटी थ्री। बायोलॉजी के पीजीटी बायोलॉजी के लिए एक सौ चार, OBC एक सौ दो, SC ninety five, ST eighty eight. PGT history ninety two general, OBC ninety one, SC eighty eight, ST eighty four, OH eighty seven और बीएच एटी सेवन।
पीजीटी ज्योग्राफी के लिए 106 था कट ऑफ, जनरल के लिए, ओबीसी के लिए 105, एससी के लिए 102, एसटी के लिए 102, ओएच के लिए 99 और बीएच के लिए 85। पीजीटी इकोनॉमिक्स के लिए 87 था, ओबीसी के लिए 86 था, जनरल के लिए 87 था, एससी के लिए 79 था, एसटी के लिए 73 था, ओएच के लिए 80, बीएच 75। पीजीटी कॉमर्स के लिए 100 मार्क्स था, जनरल OBC 95, SC 88, ST 77, OH 93। PGT computer science के लिए 103 मार्क्स था, जनरल के लिए, ओबीसी के लिए 99, एससी के लिए 94, एसटी के लिए 83। TGT P and H E के लिए था 80, ओबीसी के लिए 79, एससी के लिए 75 और एसटी के लिए 71। आगे देख सकते हो टीजीटी ए एंड ई के लिए था 111, आ, फिर देखिए 110 था आपका जी ओबीसी के लिए और एससी के लिए 110, ठीक है, एसटी के लिए 101, ओएच के लिए 101 और साथ साथ एचएच के लिए 71 और अदर्स के लिए 75 था। लास्ट में देखिए टीजीटी वेट का था डब्ल्यूईटी के लिए 106, जनरल ओबीसी के लिए 105, एससी के लिए 93 और एसटी के लिए 90 और यहाँ पर देख सकते हो ओएच के लिए 93, साथ ही साथ बीएच के लिए 79 और एचएच के लिए 75 था। ये कुछ कोड है, ये आप पता कर लेना क्या कोड है। बाकी बात उस कटअप और इस कटअप में ये अंतर है दोस्तों, मैं यही बताने के लिए आया हूँ कि जब यहाँ पर दो बार एग्ज़ाम होती है, ये दूसरा एडवर्टाइज का था, तो यहाँ पर कटअप बढ़ जाता है, ठीक है। पीजीटी का यहाँ पर आप देख सकते हो कटअप पहले से ज़्यादा हो जाता है, यानी साफ-साफ जाहिर होता है कि बच्चे जैसे जैसे एग्ज़ाम लिख रहे हैं, जान रहे हैं इस टाइप का क्वेश्चन आ रहा है, तो कटअप इंक्रीज होता जा रहा है। यानी ये जो 2022 में एग्ज़ाम होगा इसमें भी कटअप आपका इससे हाई जाने वाला है। मैं एक बार फिर से दिखा देता हूँ पिछला जो कटअप कितना था। देखिए पिछला कटअप कोई 100 के पास भी नहीं था, यानी ये नॉर्थ ईस्टर्न जोन में, नॉर्थ ईस्टर्न जोन में जो एग्ज़ाम हुआ था, यहाँ पर देख सकते हो कटअप यहाँ 100 भी नहीं पहुँचा है। लेकिन आप फिर दूसरा जो एग्ज़ाम होता है यहाँ पर आप देख सकते हो कटअप यहाँ पर 100 पार हो जाता है। पीजीटी एक, PGT Hindi, English, biology, geography, commerce, TGT A and E में और डब्ल्यू ई टी में, सभी में कटअप बढ़ जाता है। यानी 2022 में खतरनाक टाइप से आपका कटअप रहने वाला है, क्योंकि अब पढ़ाई के काफ़ी संसाधन हो चुके हैं, यूट्यूब से भी बच्चे पढ़ रहे हैं, इंस्टीट्यूट में भी पढ़ रहे हैं और बहुत कुछ जानने लगे हैं। तो आप अच्छा से तैयारी कीजिएगा और नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे आपको कि एग्जैक्ट कितना कट ऑफ जाएगा आपका इंटरव्यू और ये जो है रिटर्न एग्जाम मिला के। तो आप चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। धन्यवाद फ्रेंड्स।